सर, क्या ये पूरा प्रकरण है और किन किन धाराओं में ये मामला दर्ज किया गया है?
ये Anju का जो पति है अरविंद, उसने एक रिपोर्ट हमें दिया है। उस रिपोर्ट में उसने एलेज किया है जो उसे इंड्यूस किया गया है Pakistan आने के लिए और Pakistan बुला के उसके साथ शादी किया गया, डिस्पाइट नोइंग the fact जो वो शादीशुदा लड़की थी और उसके दो बच्चे थे। साथ साथ वो ये भी बता रहा है जो उसे जब फोन कॉल पे थ्रेटन किया जा रहा है और इस सारे चीज से उसके घर वाले को डिसरिप्यूट आया है। तो हमने आईपीसी के 494, 500, 506 में प्रकरण दर्ज किया है। साथ साथ इसमें IT act 43/66 भी लगा है।
इसमें कार्रवाई की बात करें तो सर, अब वो जो आरोपी है वो दोनों Pakistan में है, पीड़ित पक्ष इंडिया में है, इसमें कैसे आगे कार्रवाई बढ़ पाएगी?
इसमें हम जो उच्च अधिकारी है उसके निर्देशानुसार जो भी उचित कार्रवाई हम कर सकते हैं वो हम इसमें करेंगे।
इसमें इंडियन एम्बेसी से भी संपर्क किया जाएगा क्या?
हाँ, जो भी उचित लीगल कार्रवाई, अब तो कल मुकदमा ही दर्ज हुआ है, तो जो भी लीगल प्रोसेस होता है उसको हम फॉलो करेंगे।
जिन जिन धाराओं में मुकदमा दर्ज कराया गया है उसमें किन किन स्तर पर किन किन एंगल्स पे जांच आगे बढ़ाई जा सकेगी?
हाँ, सबसे पहला तो ये है जो 366 आईपीसी लगा है, जो उसे इंड्यूस किया गया है शादी के लिए, तो उसका हम जांच करेंगे। फिर उन्होंने बोला है जो उन्हें थ्रेट दिया गया उसके बारे में जो भी एविडेंस अरविंद के पास होगा उसको हम फाइल पे लेंगे। तो जो भी सेक्शन लगा है उसके अकॉर्डिंग हम कार्रवाई करेंगे।
FIR में नसरुल्ला का भी नाम शामिल है क्या?
हाँ, उसने क्योंकि नसरुल्ला ने ही इंड्यूस किया है उसको Pakistan आने के लिए, तो उसका भी नाम शामिल है।
नामजद आरोपी कितने सर इसमें FIR में?
नामजद तो ये दो लोग ही हैं, नसरुल्ला और उसकी पत्नी Anju.
जैसा कि IT act के तहत मामला दर्ज कराया गया है तो कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंटेशन को लेकर के भी कहीं इसमें क्या संदेह जताया गया है कि आखिर किसी ने यहाँ से मदद किया है। जैसे कि अरविंद का कहना है कि जो वीजा बनाया गया या पासपोर्ट बनाया गया उसकी जानकारी में नहीं है, तो इसमें किसी और की भूमिका संदिग्ध है यहाँ पे।
अब इन्वेस्टिगेशन होगा और जिसका भी भूमिका उसमें आएगा वो हम इन्वेस्टिगेशन में पता लग पाएगा जो क्या है।
Thank you,
sir, इतने दिन बाद में प्रकरण दर्ज होने को किस तरह नजर से देखते हैं आप? क्योंकि काफी पुराना मामला होगा, Anju को Pakistan गए हुए, वो 21 तारीख को वहां पे जा चुकी है और आज लगभग 15 दिन हो गए, तो किस नजर से क्या कुछ सामने आएगा इसमें?
ये अरविंद ने अपने रिपोर्ट में ही लिखा है जो उसकी वाइफ Pakistan चली गई तो वो डिस्ट्रॉट था, तो वो उसका मेंटल पीस नहीं था और वो 14-15 दिन बाद जब उसे लगा जो इसमें मुकदमा दर्ज करवाना चाहिए तो उसने मुकदमा दर्ज करवाया। तो जो हमें रिपोर्ट मिला था उस पर हमने मुकदमा दर्ज कर लिया है।
thank you.
Okay.